हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं लहसुन साफ़ करने का आसान तरीका बताऊंगी। लहसुन की कलियों को गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए डीप करके रख देंगे, छिलके फेंक देंगे। लहसुन को मैंने 15 मिनट के लिए गर्म पानी में डीप किया है। लहसुन सॉफ्ट हो गया है, इसके छिलके आसानी से उतर जाएंगे। जब हम लहसुन को छीलते हैं, लहसुन के छिलके छीलते समय हाथों पे चिपकते हैं। गर्म पानी में डिप करने से लहसुन के छिलके हाथों पे नहीं चिपकेंगे और लहसुन आसानी से छिल जाएगा। इसी तरह से आप लहसुन छील के 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। लहसुन के ऊपर लगे पानी को सूती कपड़े से साफ़ कर लेंगे, उसके बाद फ्रिज में स्टोर करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।